तो बाएं ही चलना उचित माना गया है, अगर आप दाहिने चढ़ेंगे तो एक्सीडेंट हो जाएगा। उसी प्रकार इस नियम को जो बनाया गया है तो हमारे बीच में महापुरुषों के द्वारा जो विचार दिए गए हैं उसी विचारधारा को मान करके सदगुरु कबीर विचारधारा के अनुसार इस कार्यक्रम को भी संपन्न किया जाएगा, जहाँ पे हमारे आपके बीच में पाखंडवाद नाम की चीज़ नहीं होगी। इसलिए आप लोग अपने अपने स्थान को ग्रहण करें और समझदार के लिए इशारा काफ़ी होता है। साहब लोगों के समझाने से अगर आप लोग नहीं समझ पाएंगे तो मैं मैं उनके सामने तो एक तो छिपराड़ी हूँ और छोटा सा बालक हूँ, इसलिए अपनी विचारधारा को सिर्फ एक इशारे के रूप में समझाने की कोशिश करूँगा, जो हमारे बीच में समझदार के लिए इशारा काफ़ी कहा गया है। इसलिए आज आपके बीच में ऐसे कार्यक्रमों को चुना गया है जहाँ पे एक tilak का कार्यक्रम भी संपन्न किया जाएगा। तो तब तक आप लोग एकत्रित हों और फिर इस कार्यक्रम को आरंभ किया जाए। आप लोगों के बीच में इस कार्यक्रम का शुभारंभ होने जा रहा है, जो आप लोग मैंने पहले ही सुनिश्चित कर दिया हूँ कि दिशा को भ्रमित मत करिएगा कोई, क्योंकि जिसकी दशा ठीक हो उस दिशा अपने आप ठीक रहती है। अगर आपकी दशा नहीं ठीक होगी तो आप किसी भी दिशा में बैठिए, कोई लाभ मिलने वाला नहीं है। इसलिए आपके बीच में ऐसी दिशाओं का भ्रम जो होता है, हमारे बीच में सदा मैंने ये कहा कि आपको चलने से रोका गया, प्रतिबंधित किया गया है, इसलिए इस भ्रम को आप लोग पालने का काम किए जा रहे हैं। किसी भी व्यक्ति को अगर ड्यूटी जाना हो पूरब दिशा की ओर और उनसे कहा जाए कि सोम शनिचर पूर्व न चाला, आपको पूर्व दिशा की ओर नहीं जाना है, या तो आप ड्यूटी छोड़ें या तो जाना बंद करें, दो में एक काम करना होगा। इसलिए इस भ्रम से हट करके, जैसे आप लोगों ने देखा, मैंने पहले कहा कि हमारे बड़े महापुरुष जब बैठे हों तो हमें उनकी तरफ पीट करके बैठना उचित नहीं माना गया। इसलिए इस स्तर से दोनों बच्चों को यहाँ पे बैठाल करके मैं इधर बैठा हूँ, जिससे सभी लोग देखें भी और इस बात को समझें भी। इसलिए कार्यक्रम में ज़्यादा समय न लगा करके एक इशारा दिया जाएगा बस, और इशारे के माध्यम से पूर्ण काम आपका संपन्न हो जाएगा, ये कार्य भी हो जाएगा, संतों की पूजा भी हो जाएगी, उसी में सब एक साथ शामिल कर दिया जाएगा। इनके पिताजी को उपस्थित किया जाए यहाँ पे।
आप दीपक जलाएं।
ऐसे नीचे दे दे ढीला दे बोलो नहीं ना।
हाँ, आप यहीं बैठ लीजिए।
हाँ हाँ ऐसे दब दे।
हमारे आपके बीच में कार्यक्रम का शुभारंभ होने जा रहा है दीप प्रज्वलित करा करके। बंधुओं, यहाँ पे ये जो मैंने बनाया वो पारख सिद्धांत के अनुसार इस कार्यक्रम को संपन्न किया जाएगा। ध्यायेत सद्गुरु श्वेत रूपम मलम श्वेतांबरम कर्णे कुंडले रामकुटामणिमंडितं नानामालमुक्तादिशोभितगलं पद्मासने संस्थितं दयावधेरं सुप्रसन्नवदनं योगदंडं सहितं नमामि। आपके बीच में कार्यक्रम का शुभारंभ दीप प्रज्वलित करा करके किया गया। ये आपको एक संदेशा दिया जा रहा है कि जिस घर में प्रकाश होगा उस घर में अंधेला नहीं होगी, और प्रकाश हमारा है कि जिस घर में शिक्षा होगी उस घर में प्रकाश जरूर फैलेगा। जहाँ पे शिक्षा नहीं होगी वहाँ पे अंधेला ही अंधेला रहेगा। इसलिए बाह्य आडंबरों से हट करके आपको एक सुनिश्चित किया जाता है कि आप लोग स्वयं प्रकाशवान बने और दूसरों को रोशनी देने का काम करें, तभी ये दीपक जलाना सफल माना जाएगा। इसलिए आपके बीच में आगे का कार्यक्रम, जैसे मैंने यहाँ पे कहा कि पारख सिद्धांत, मैंने यहाँ पे जो बनाया चित्र है, जैसे लोग धम्म चक्र बनाते हैं उसी प्रकार सही दिशा पे ले चलने के लिए पारख एक सिद्धांत बनाया गया, जो आपके बीच में प्रयागराज की धरती पे सबसे बड़ा आश्रम बना हुआ है, सब लोग जानते हैं। वहीं से इस संस्था का निर्माण हुआ और आगे बढ़ने का काम किया गया। पारख का मतलब कि कोई चीज़ आप करेंगे तो परख करके करेंगे, अर्थात गलत नहीं पकड़ेंगे, सही को छोड़ने का काम भी नहीं करेंगे। इसलिए आपके बीच में ऐसे कार्यक्रम को किए जा रहे हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चिद् दुःखे भागे भवेतु। छोड़ दीजिए आप लोग। आपके बीच में मैंने पहले कहा कि हम इशारा से काम करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों के बीच में दीप प्रज्वलित करा करके मेरी तरफ से सभी लोगों को यहाँ पे सबको सादर एक बार साहेब बंदगी, साहेब बंदगी, साहेब बंदगी। अर्थात कार्यक्रम के शुरुआत में ही मेरी तरफ से कहा जा रहा है सर्वे भवन्तु सुखिनः, इस धरती पे जितने लोग हैं सभी लोग सुखी रहें। सर्वे संतु निरामया, सभी प्राणी निरोगी रहें। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, आप सभी लोग आपस में एकता बना करके रहें। तब माम कश्चिद दुख भाग भवेतु, हमारे घर के छोटे छोटे दुख भी भाग करके दूर होंगे बंधुओं। इसलिए ऐसी पूजाएं एक सार्थक पूजा के रूप में मानी जाती है। गुरु भावः परम तीर्थो अन्य तीर्थो निरर्थकम, सर्वतीर्थमयी देवी श्री गुरु चरणाम्बुजम। कलश पे डाल दीजिए। आपके बीच में ये कलश पूजा, जिस प्रकार से जल की पूजा कराई जाती है, कलश की पात्र की पूजा नहीं होती बंधुओं। इसमें अगर दूसरी वस्तु डाल दी जाएगी तो सबसे सब लोग विरोध करने लगेंगे। इसलिए हमारे आपके बीच में ये जो जल है वो परिवर्तनशील है और सबका मनुष्य का ये कर्तव्य होना चाहिए कि हम जहाँ भी रहें हम लोग परिवर्तनशील रहें, जैसी परिस्थितियाँ जहाँ पे हो उसी प्रकार अपना जीवन निभाने का काम करें, तभी हमारा ये जल का पूजना सार्थक माना जाएगा। इसलिए आपके बीच में ऐसी पूजाओं को रखा गया। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। दीपक के सामने छोड़ दीजिए। हमारे आपके बीच में कलश के साथ साथ एक पात्र पत्ता लगा हुआ है, जो आम के वृक्ष का पत्ता लिया गया है। उससे आपको एक संदेशा दिया जा रहा है कि आपके परिवार में कभी पतझड़ नहीं होना चाहिए। जिस प्रकार से आम के वृक्ष में कभी पतझड़ नहीं होता है, आम का पुराना पत्ता पीला होकर टूटकर गिर जाता है ज़मीन में, उसके पहले टूटने के पहले उसमें नए कोमल पत्ते सदा लगे रहते हैं। इसलिए आम्र पत्र को यहाँ पे ला करके पूजा संपन्न कराई जाती है कि आपका परिवार हरियाली से भरा रहे। पुराने बुजुर्ग सदस्य जो हमारे बीच में हैं वो इस संसार से जा रहे हैं, नौजवान साथी सदा हरे भरे रहें और अपने जीवन को निभाते रहें, तभी हमारे जीवन की रूपरेखा सार्थक मानी जाएगी। हमारे आपके बीच में अब हम चलते हैं जो सार्थक पूजा, ये तो आपके बीच में औपचारिक पूजा हुई, अब सार्थक पूजा की ओर चलते हैं जहाँ पे हमारे जीवन का लक्ष्य है। किसी महापुरुष ने कहा है कि बंधुओं, हमें पहुंचना उस मंजिल तक जिसके आगे राह नहीं। इसलिए आपके बीच में वो पूजा शुरू करते हैं हम संत गुरुजनों से, जो पूजा का मतलब ही होता है कि पूरी जानकारी, आप जिस जगह पे कदम रखने जा रहे हैं गृहस्थी है, और गृहस्थी में किस तरह से जीवन हमें जीना है, इसलिए आपको पूजा के नाम से भ्रमित किया गया है। हमारे आपके बीच में ऐसी पूजाएं सार्थक पूजा के रूप में मानी जाती हैं। आप दोनों लोग खड़े होंगे यहाँ से, कटोरी में चंदन रखा हुआ है, चंदन लेंगे और साहब लोगों को चंदन लगाएंगे, माला पहना करके फिर यहीं पे आएंगे। आप लोग जाइए, थोड़ा सा जगह बना दीजिए, दोनों लोग बारी बारी से, एक लोग चंदन लगा दें, एक लोग माला पहना देंगे।
ये ले लो।
माला वहाँ पे रखा हुआ है ना, ये लीजिए, ये माला है जी, ये ले लीजिए माला।
और ये दे दीजिए। गुरु भावः परम तीर्थो अन्य तीर्थो निरर्थकं सर्वतीर्थमयी देवी श्री गुरु चरणाम्बुजम। ध्यान मूलम गुरु मूर्ति पूजा मूलम गुरु पदम मंत्र मूलम गुरु वाक्यम मोक्ष मूलम गुरु कृपा गुरु देवो गुरु धर्मो गुरु निष्ठा परम तपः गुरु परतरम नास्ति नास्ति तत्त्वं गुरु परम। ध्यायेत सद्गुरु श्वेत रूपम मलम श्वेतांबरम कर्णे कुंडले रामकुटामणिमण्डितं नानामालमुक्तादिशोभितगलं पद्मासने संस्थितं दयाविधेरं सुप्रसन्नवदनं योगदण्डं सहितं नमामि। आपके बीच में जैसे कि पूजा को जब आरंभ किया गया तो हमारे बीच में जब संत गुरुजन विराजमान हो तो वहाँ पे सबसे पहले उनकी पूजा होनी चाहिए, फिर उनके बाद माता पिता और अन्य महापुरुषों की पूजा होनी चाहिए। इसलिए आपके बीच में ऐसे कार्यक्रम को आगे संपन्नता दी गई जो हमारे बीच में पूजा के नाम में शामिल की गई है। बेटा इधर आओ, तुम इधर आ जाओ भैया, इसमें से आप हल्दी ले लीजिए और आप भी हल्दी ले करके पिताजी को टीका लगाएंगे, ये माला पहनाएंगे, दोनों लोग एक एक ले लीजिए, एक माला आप भी ले लीजिए। हाँ, हमारे आपके बीच में संत महापुरुषों के बाद आते हैं माता पिता। आपके बीच में माता पिता सर्वश्रेष्ठ गुरु, प्रथम शिक्षक एवं आचार्य माने गए हैं। इसलिए जिन घरों में माता पिता की पूजा नहीं हो सकती है वहाँ पे हम लोग लाखों देवी देवताओं को पूज करके सुख शांति नहीं पा सकते हैं। आप टीका लगाएं पिताजी को और माला पहनाएं आप भी। धन्या माता पिता धन्यो गोत्रम धन्यो कुलोद्भवः धन्या चा वसुधा देवी यत्र साधु गुरु भक्तताः। आप भी टीका लगाइए। मातृदेवो भवः पितृदेवो भवः आचार्य देवो भवः अतिथि देवो भवः। माता जी को है यहाँ पे बैठे हैं कि नहीं? हमारे लिए माता पिता एक ऐसे श्रेणी में आते हैं जो देवी और देवता के रूप में माने गए हैं। ये माला ले लीजिए भैया, माला भी लीजिए और कपड़े के ऊपर से ही टीका लगा करके माला पहना दीजिए।
जो एक सम्मान हमारे बीच में जो चलता है, जैसे महिलाएं जब कन्या के पिताजी होते हैं या वर के पिताजी अलग से होते हैं तो वो समधी मानती हैं, इसलिए अपना चेहरा सबके सामने खोल करके रिकॉर्डिंग या फोटो नहीं खिंचाने का संकल्प लेती हैं। इसलिए हमारे आपके बीच में ऐसी माताओं का सदा सम्मान होना चाहिए जो हमारे बीच में ऐसी भावनाओं को ही प्रकट करती हैं। धन्या माता पिता धन्यो गोत्रम धन्यो कुलोद्भवः धन्या चा वसुधा देवी यत्र साधु गुरु भक्तता। हल्दी फिर से ले लीजिए आप, इसमें से एक एक माला निकालिए, थोड़ा एक एक निकाल के दे दीजिए इनके पिताजी को। कन्या के पिताजी को आप टीका लगाएं, माला पहनाएं और चरण स्पर्श करें। छोटा है क्या माला? चलिए टीका लगाइए, हल्दी ले लीजिए, टीका लगा दीजिए। आपके बीच में हमारे लिए कन्या के माता पिता या वर के माता पिता दोनों सामान्य हैं। इन्हीं को समधी कहा गया है बंधुओं, जो सम माने बराबर हो। अगर यहाँ पे भेदभाव किसी के अंदर आ जाए कि हमसे छोटे हैं या बड़े हैं तो समधी के योग्य नहीं माने जाते हैं। इसलिए आज आपके बीच में माता पिता दोनों सामान्य माने गए हैं, जो आपके बीच में कन्या के पिताजी को माल्यार्पण करके यहाँ पे स्वागत किया गया कि आज हमारे बीच में आपने जो सम्मान दिया है वो जीवन के लिए सुखदाई माना जाएगा। इसलिए आपके बीच में ऐसे कार्यक्रम को चुना गया जो हमारे बीच में, इसको छोड़ दीजिए आप आप इसमें से हल्दी ले लीजिए और हल्दी लेकर के आप यहीं पे खड़े हो जाइएगा, एक पैर आगे बढ़ा करके यहीं पे। और भैया इसको हटा दीजिए, या तो आप आइए खड़े हो जाइए, यहाँ पे पैर रखिए, बायां हाथ इनके पीछे लगाइएगा, दाहिने अंगूठे से टीका लगा दीजिए। चोवा चंदन अबीरम गुलालम ललाट पटलेभ्यो नमामि। ये चावल को उसी हल्दी में चिपका दीजिए गादी से, बस बस आराम से रगड़िए नहीं। <laughs> चलिए ठीक है, आ जाइए अपने स्थान पे। हमारे आपके बीच में आज ये जो तिलकोत्सव का कार्यक्रम हो रहा है, ये राज प्रथा की एक निशानी है। आपको इन्होंने एक राजा चुन दिया है। राजा का जो कर्तव्य है उसको निभाने की आप चेष्टा रखेंगे और आपके बीच में राजा चुनने के साथ साथ इन्होंने अपनी यथाशक्ति के अनुसार आपको सभी संपत्ति को भी सौंप दिया है। जो राजा लोग सदा से करते चले आ रहे हैं, वो कैसी संपत्ति होती थी कि माता पिता जब शिथिल हो जाते थे तो अपने बच्चे को सिंहासन पे बैठाल करके और उनको tilak कर देते थे, वहीं से उनका सिंहासन चालू हो जाता था, राज्य चालू हो जाता था। इसलिए आज इस tilak की प्रथा को आपने बरकरार रखा है जो हमारे बीच में सदा निभाई जाती है। अब अगली बारी आती है हमारे बीच में कन्या पक्ष के सुवासा।
जो कन्या पक्ष के सुवासा महोदय हैं उनका सम्मान किया जाएगा और उन्हीं के एवज में जो आज आप कार्य कर रहे हैं उसके तहत आपको एक नेक दिया जाता है जो सम्मान की विधि मानी जाती है। इसलिए आप हल्दी ले लीजिए, सुवासा को टीका लगाइए और ये माला पहनाइए। जो कन्या के फूफा होते हैं, हल्दी ले लीजिए, बस दोनों हमें दे दीजिए। खड़े हो जाइए आप, थोड़ा सा टीका लगाइए, माला पहनाइए। मातृदेवो भवः, पितृदेवो भवः, आचार्य देवो भवः, अतिथि देवो भवः। आपकी तरफ के सुवासा कहाँ है? अच्छा ठीक है, आप दे दीजिए जो उनको नेक देना हो। भैया ये हल्दी ले लीजिए, हल्दी लीजिए, बस दोनों ना पकड़े। आप आकर के इधर जो सुवासा है इनको टीका लगाइए और माला पहनाइए। खड़े हो जाइए आप वहीं पे, आप बैठे रहिए, इधर आ जाइए। हमारे आपके बीच में कन्या पक्ष के अतिथि और वर पक्ष के अतिथि दोनों सामान्य व्यवहारी होते हैं। इनको कहा गया है कि मातृदेवो भवः, पितृदेवो भवः, आचार्य देवो भवः, अतिथि देवो भवः। आप अपने स्थान पे आ जाइए, आप जो इनको देना हो दे दीजिए। हमारे आपके बीच में चार देवता विराजमान है यहाँ पे। जो चार देवताओं के अलावा, इनको चार देवताओं के अलावा पांचवें देवता की अगर कोई पूजा करें तो ऐसी पूजा होती है जो मनुष्य की बनाई हुई होती है। इसलिए मातृदेवो भवः, माता हमारी देवी है, पितृदेवो भवः, पिता हमारे देवता है, आचार्य देवो भवः, गुरु हमारे देवता है, अतिथि देवो भवः, जो अपने दरवाजे पे अतिथि आ जाए वो हमारे देवता के समान माने गए। इसलिए हमारे बीच में ऐसी पूजा सार्थक पूजा के रूप में मानी गई है। आप जो है उस चद्दर के गांठ को हटाएंगे, चद्दर हटा करके उसमें नारियल फल होगा, भैया के हाथ में दे दीजिए। आपके बीच में यहाँ पे मैंने पहले ही कहा कि समय ज़्यादा व्यर्थ ना करते हुए समझदार के लिए इशारा काफ़ी होता है और आप लोग सब समझदार हैं, इसमें ज़्यादा कहने की आवश्यकता नहीं है। ये कन्या पक्ष की ओर से फलदान होने जा रहा है और फलदान के समय आपके बीच में हाथ में ले लीजिए आप। फलदान के समय एक नारियल फल कन्या पक्ष की ओर से निकाला गया है, जो इस सम्मान के तहत होता है कि आपको पूर्ण रूप से स्वतंत्र अधिकार है किसी को भी कुछ देने का, ये हमारे बीच में संविधान के तहत भी प्राप्त हुआ है। इसलिए आपके बीच में जो भी अधिकार मिला है उसको सही दिशा की ओर ले जाने का सब लोग काम करेंगे। इसलिए इस फलदान के समय आपके बीच से नारियल फल निकाल करके समर्पण किया जा रहा है, जो ये संदेशा देता है कि हमारे बीच में जो दान हो वो किसी वस्तु का ही दान होना चाहिए। कन्या और वर का दान आप लोग कभी ना करें, क्योंकि कन्या का दान करना वो निरर्थक है, बेकार है। आज के समय में कोई अपनी कन्या को अगर दान कर दे तो दान वो शब्द होता है जो देने के बाद दोबारा कभी वापस आपके घर नहीं आनी चाहिए। इसलिए कन्याओं का कभी कोई दान ना करे। इसलिए आपको बीच में यहाँ पे वस्तु समर्पण किया जाएगा जो आपने अपनी तरफ से इन्हें समर्पित करने का काम किया है। कबीर नामम परमम पुनीतम युगे युगे स्वामी हरंत दुखम दातार मुक्तम पुरुषम पुराणम चरणोरविंदे सततम नमामि। आप पिताजी को दे दीजिएगा और आप जो है उठा करके वहीं तखत पे साहब जी के सामने रख दीजिए, क्योंकि आपके बीच में ये जो कार्यक्रम होता है, जब लोग कहते हैं कि हमारे घर में जब कोई नई वस्तु आती है तो देवी देवताओं को समर्पित की जाती है। देवी और देवता वो होते हैं जो हमको कुछ दिए हों। बंधुओं, देने वाले ही देवी और देवता माने गए हैं। इसलिए हमारे बीच में आचार्य गुरु सब कुछ देते हैं, जो आज आपके बीच में सबसे बड़े देवी और देवता के रूप में माने गए हैं। इसलिए ऐसे कार्यक्रम को संपन्न किया गया है। इसमें से था चद्दर को हटा करके पूरा थाल अपने हाथ में ले लीजिए और इन्हें समर्पित कीजिए। भैया जो भी वस्तु आपको रखना उसी में रख दीजिएगा, सब सब रख दीजिए, फिर पहना दिया जाएगा। हमारे आपके बीच में मैंने कहा कि वस्तुओं का जो आदान प्रदान होता है वो एक दान के रूप में किया जाता है और दान को दिखावे के रूप में नहीं तो हो जाएगा, वो काम हो जाएगा, आप रख दीजिए बस उसी में। दान को दिखावे के रूप में नहीं किया जाता है। जो वस्तुएं आप लोग दिखावे के रूप में लाते हैं वो दिखाया जाता है। कन्या पक्ष की ओर से आया हुआ धन वो समाज में दिखावे के रूप में नहीं होता है। देखा तो जाता है कि धन है, मगर किसी को ये नहीं पता चलता कितना धन है। कन्या के पिताजी को पता होता है, चद्दर हटाइए, और वर महोदय वर महोदय के पिताजी को भी पता चल जाएगा।
चद्दर हटा दिए, चद्दर हटा दिए,
इसलिए तीसरे व्यक्ति का कोई अधिकार नहीं होता है किसी के धन को जानने का। इसलिए हमारे आपके बीच में ऐसे कार्यक्रमों के समय धन का प्रदर्शन ना किया जाए जो हमारे बीच में लोगों के मन की भावना को बदलने का काम करता है। जो उन्होंने दिया आपको स्वीकार करने की इजाज़त दी जाती है। उठा लो भैया, चद्दर ना लीजिए और पूरी थाल को उठा लीजिए।
चद्दर हटा लो, चद्दर रहा दो, चद्दर नीचे थाल उठाना बाद।
कम कर दीजिए, वजन कम कर दीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है। उसमें मीठा और लड़के का कपड़ा भर रख दीजिए, बाकी सब बाद में दे दीजिएगा। हमारे आपके बीच में ऐसे जीवन को जिया जाता है जो एक, आप भी खड़े हो जाइए। आप पहले उधर फोटो खींचने वाले फोटो खींच रहे हैं, जो आपके जीवन के लिए एक प्रमाण के रूप में रखा जाता है। और आप दोनों लोग मेरी तरफ ध्यान दे करके उस शब्द को बोलेंगे जो एक बार दोहराया जाए कि हम लोग हकीकत में जीवित हैं यहाँ पे, अर्थात शरीर हमारा निर्जीव नहीं है। तो पकड़े रहिए, थोड़ा सा खड़े जाइए। आप लोग बोलिएगा, अहम शुद्ध चेतन ज्ञानस्य स्वरूपम अजराहम अमराहम अखंडम अनुपम। अहम शुद्ध चेतन ज्ञानस्य स्वरूपम अजराहम अमराहम अखंडम अनुपम। आप छोड़ दीजिए और आप संभालने का काम करिए। आप फिर पकड़ करके साइड में रख दीजिएगा। कर बहिया बले आपनी छाड़ बिरानी आस, जाके आंगन नदी बहे सो कछु मरे पियासे। फल की टोकरी एक एक करके इनको पकड़ाते जाइए, दे दीजिए, मीठा ही दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ना गुरुरधिकम तत्वम ना गुरुरधिकम तपः गुरु ज्ञानात् परम नास्ति तस्मै श्री गुरुवे नमः। ध्यान मूलम गुरु मूर्ति पूजा मूलम गुरु पदम मंत्र मूलम गुरु वाक्यम मोक्ष मूलम गुरु कृपा। ओम सुमुख से कपिलो गज कर्ण का लंबोदरस्य विकटो विघ्ननाशो विनायकः धूम्रकेतो भालचंद्रो गजाननः द्वासितानि नमामि विद्यारंभे विवाहे प्रवेशे निर्गमे संकटे संग्रामे च विघ्नस्य न जायते। है। आपके बीच में मैंने पहले ही कहा कि फलदान के समय जो भी वस्तुएं दिखावे के रूप में लाई जाती हैं वो संपूर्ण रूप से दिखाई जाती है, मगर धन का प्रदर्शन करना या बताना वो निरर्थक माना गया है। इसलिए ये दोनों बच्चों ने स्वीकार किया। इन्होंने कहा कि अहम शुद्ध चेतन, अर्थात ये कह रहे हैं कि मैं शुद्ध चेतन हूँ, ज्ञान स्वरूपम ज्ञान का स्वरूप हूँ, अजराहम अमराहम अखंडम अनुपम, अर्थात ये दोनों व्यक्ति कह रहे हैं कि मैं ज्ञान का स्वरूप हूँ। ये बात अजर है, अमर है, अखंडित है, इसका कोई खंडन नहीं कर सकता है। इसलिए आप लोग आज के बाद पत्थर, मिट्टी, गोबर की पूजा करना एक व्यर्थ के रूप में माना गया है। इसलिए हमारे बीच में नवग्रह जो लोग बनाते हैं, इस दोने में नवग्रहों को स्थापित करते हैं और ये कहते हैं कि नवग्रह है। बंधुओं, सात ग्रह आसमान में है, एक ग्रह धरती स्वयं है, आठ ग्रह है, नवग्रह कहना व्यर्थ है। इसलिए आपके बीच में आठ ग्रह आज भी मौजूद हैं। प्रथम और दूसरे नंबर के ग्रह पे आजी बाबा, तीसरे चौथे नंबर के ग्रह पे माता पिता, पांचवें छठवें ग्रह के नंबर पे पति पत्नी, सातवें आठवें ग्रह के नंबर पे बेटी और बेटा, और नौवां जो हमारा धरती के रूप में सब लोग मानते हैं, जो एक समाज है और उसमें आचार्य गुरु एक ग्रह के रूप में है, जिन्हें हम सम्मान करके अपने जीवन की रूपरेखा बनाते हैं। इसलिए आज के बाद आप लोग लकड़ी पैरा मिट्टी की पूजा करके व्यर्थ में समय गंवाने का काम नहीं करेंगे। ये माताएं जो बैठी जिनके मांग में सिंदूर पड़ा हुआ है, अगर ये वही सिंदूर गोबर में लगाती तो इसका मतलब कि बुद्धिहीन है आप लोग, बुद्धि आपके अंदर नहीं है, नहीं तो गोबर की पूजा आप नहीं करेंगे। जो महिलाएं गोबर की पूजा करती हैं साथ ही साथ अपने पतियों को गोबराहा बनाने का काम करती हैं, क्योंकि विवेक और बुद्धि नहीं होगी तभी आप लोग पूजा करेंगी। इसलिए गोबर की पूजा करना निरर्थक है। सभी लोग एक सुपारी को धागे में बांध करके माता मान करके पूजवाते हैं। जिस माता की पूजा लोग करते हैं उसी को खाने का काम करते हैं। विचार करिए कि आप एक बार सुपारी को गौरी माता मान लिए, दूसरी तरफ उसकी हत्या करके खा गए, तो इसका मतलब कि आप अपनी माता की हत्या करके खाने का काम करते हैं। इसलिए सारी पूजाएं निरर्थक मानी गई। आपके बीच में ऐसी पूजाएं जो है आपके बीच में नहीं होनी चाहिए, जो व्यर्थ के रूप में समय गंवाने का काम किया जाता है। इसलिए आपके बीच में ऐसी परंपराओं को त्याग करके हम लोग अपने जीवन के कर्तव्य को निभाने का आगे काम करेंगे। भैया इसमें से एक पीस मीठा ले लीजिए, एक हाफ कर लीजिए दोनों लोग, दो गिलास पानी मंगा दीजिए। हाँ दे दीजिए, कोई बात नहीं, ठीक है। देखिए यहाँ पे पान खिलाना एक निरर्थक बात है। जो बच्चे नशा नहीं करते उन्हें हमें नशा कराने का कोई अधिकार नहीं है। इसलिए मीठा खा करके जीवन भर इस रिश्ते को मिठास में बदलते रहें, यही हमारी शुभकामना है। और ऐसी कामनाओं के साथ आप लोग दोनों लोग खड़े होकर के एक दूसरे को मीठा खिलाएं, पानी पिलाएं, माला पहनाएं, गले मिलें। उसके बाद पूज्य साहब जी को जो आप लोगों को अर्पित करना हो वस्त्र, वस्तुएं, और फिर अर्पित करके फिर आरती की जाएगी। उसके बाद कार्यक्रम का समापन किया जाएगा। आप लोग खड़े हो जाएं। माला बड़ा वाला कहाँ है, दे दीजिए। आप लोग मीठा खिलाइए एक दूसरे को। अमंगलम पानम खाद्यम अमंगलम धूम्रपानम अमंगलम मद्यपानम अमंगलम सर्वव्यसनम। कहा गया कि अतिथि देख उठ कर मिले भरी उर अगम सुप्रेम, चंचल साधु प्रवीण का यह सुकर्म अरुणेम। आप स्वयं इनके गले में माला डालिए। अपने दरवाजे जब कोई व्यक्ति हमें सम्मान करे तो हमारा भी प्रत्युत्तर में सम्मान करना फर्ज बनता है। इसलिए दोनों बच्चों के गले में माला डाल करके ये सुनिश्चित किया जाएगा कि एक दूसरे का सम्मान रखना भी मनुष्य का धर्म माना गया है। ये माला आप ले करके इनके गले में पहनाएं।
अमंग नानामाल मुक्तादिशोभित गलम पद्मासने संस्थितं दयाविधेरं सुप्रसन्नवदनं योगदंडम सहितं नमामि। आप दोनों लोग साइड में होकर के आपस में गले मिलें। जैसे ही लोग गले मिलेंगे सभी लोग अपने हाथ की ताड़ियाँ इनके सम्मान में बजाने का काम करेंगे। यही इनके जो जीवन की रूपरेखा बनाएगी, जो आपके लिए एक शुभ कार्य हो रहा है। ये गृहस्थी का जो कार्य होता है वो आपके बीच में शुभ कार्य माना गया है, इसलिए ऐसे कार्यक्रम को संपन्न किया जा रहा है। आप कन्या से छोटे हैं, अगर बड़े हैं तो आप लोग एक दूसरे को हाथ जोड़ करके नमन करें, क्योंकि बड़े लोगों को छोटे लोगों का पैर छूने का अधिकार नहीं प्राप्त होता है। अगर छोटे हैं तो पैर छू सकते हैं, इसके लिए इजाज़त है। छू लीजिए जी, दोनों हाथ से ऐसे चरण स्पर्श करें जी। चलिए ठीक, कोई बात नहीं। ये आप माला ले करके और पूज्य साहब जी को दोनों लोग पहना करके फिर आरती का कार्यक्रम और जो भी वस्तुएं देना है वो अपने हाथ से दिलाने का काम करेंगे। थोड़ा चौकी पीछे कर दीजिए हल्का सा। गुरु भावः परम तीर्थो अन्य तीर्थो निरर्थकम सर्वतीर्थमयी देवी श्री गुरु चरणाम्बुजम। ध्यान मूलम गुरु मूर्ति पूजा मूलम गुरु पदम मंत्र मूलम गुरु वाक्यम मोक्ष मूलम गुरु कृपा गुरु देवो गुरु धर्मो गुरु निष्ठा परम तपः गुरु परतरम नास्ति नास्ति तत्त्वं गुरु परम। आपके बीच में मैंने पहले ही कहा कि कार्यक्रम सत्संग को संपन्न किया गया, मगर उस समय आरती पूजा इसलिए नहीं की गई कि अभी ये कार्यक्रम शेष बाकी था, इसलिए अब आपके बीच में संतों की पूजा वंदना एवं आरती का प्रोग्राम किया जाएगा, तब कार्यक्रम का समापन किया जाएगा। पाँच मिनट का कार्यक्रम और है, आप लोग धीरज बांध करके बैठें, जो आपके जीवन में एक सही दिशा निर्देश प्राप्त करता है। घर के सदस्य जो भी हैं, संतों की पूजा जो करना चाहते हैं वो आप करते रहें। स्वागत है कई बार आपका, स्वागत है कई बार, स्वागत है कई बार आपका, स्वागत है कई बार। दूर देश से आप पधारे, दूर देश से आप पधारे, सही सही कष्ट अपार आपका स्वागत है कई बार, स्वागत है कई बार आपका स्वागत है कई बार। हृदय बिछा है चरण जमावे, हृदय बिछा है चरण जमावे, रही रही करत पुकार आपका स्वागत है कई बार, स्वागत है कई बार आपका स्वागत है कई बार। सेवा हम कछु कर न सकते हैं, सेवा हम कछु कर न सकते हैं, लज्जित हैं कई बार आपका स्वागत है कई बार, स्वागत है कई बार आपका स्वागत है कई बार। अति आनंद भयो हम सबको, अति आनंद भयो हम सबको, पायो दरस तुम्हारे आपका स्वागत है कई बार, स्वागत है कई बार आपका स्वागत है कई बार, स्वागत है कई बार आपका स्वागत है कई बार। दर्शन के बलिहारी गुरुजी तुमरे दर्शन की बलिहारी, दर्शन की बलिहारी गुरुजी तुमरे दर्शन की बलिहारी। दयाल साहेब आरती हो, दान आधार विवेक की बाती, ज्ञान आधार विवेक की बाती, सूरति ज्योति जहाँ जाग साहेब आरती हो। आरती गरीब निवाज साहेब आरती हो, आरती दीन दया, आरती करूं सतगुरु साहेब की। जिन जिन को आरती करना है सभी लोग आकर के अपना आरती कर सकते हैं। अगर कोई मन में रखे हैं इस भावना को कि हम साहेब की आरती करेंगे तो आकर के आप लोग आरती कर सकते हैं।
आरती हो, आरती गरीब निवाज साहेब, आरती गरीब निवाज साहेब आरती हो, आरती दीन दयाल साहेब आरती हो। ध्यान मूलम सत्य प्रेम के साथ साहेब बंदगी, साहेब बंदगी, साहेब बंदगी। बोलिए संत सम्राट सदगुरु कबीर साहेब की, संत समाज की, धर्म प्रेमी बंधुओं की, अपने अपने माता पिता की। साहेब बंदगी, साहेब बंदगी, साहेब बंदगी। इस कार्यक्रम का समापन होता है।